वेलकम बैक गाइस, स्वागत है आपके बार फिर से MSc maths क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, उनतीस अक्टूबर 2021 को rajasthan police कांस्टेबल भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जो है वो जारी हुआ है। तो इसमें क्या क्या योग्यताएँ रहेंगी, क्या क्या क्राइटेरिया जो है वो आपको फॉलो करना पड़ेगा, उन सभी की यहाँ पर अपन वन बाई वन जो है डिटेल्स जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आपको लेटेस्ट जानकारी अगर चाहिए तो बेल आइकन जो है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले अपन बात करते हैं कि कांस्टेबल के लिए जो टोटल वैकेंसी जो है वो कितनी रहेंगी। तो वो रहेंगे यहाँ पर चार हज़ार चार सौ अड़तीस वैकेंसी, जिसमें कांस्टेबल सामान्य, कांस्टेबल चालक, कांस्टेबल बैंड व पुलिस दूरसंचार, इन सभी के जो टोटल ओवरऑल पद यहाँ पर रहेंगे वो रहेंगे चार हज़ार चार सौ अड़तीस। यहाँ पर बात कर लेते हैं कि फॉर्म जो है वो आपके कब से भरना स्टार्ट होंगे। तो 10 नवंबर 2021 से लेकर के और 3 दिसंबर 2021 तक आपके जो फॉर्म है वो सबमिट किए जाएंगे। यानी कि ओवरऑल आपके पास 25 डेज जो हैं वो यहाँ पर रहने वाले हैं। ओके, वहीं अगर बात करें इसके एग्जाम डेट को लेकर के, तो एग्जाम डेट जो है वो दिसंबर 2021 या जनवरी 2022 में होने की संभावना है। तो दिसंबर की तो कोई पॉसिबिलिटी मुझे तो नज़र आ नहीं रही है, तो आप जनवरी जो है इसको फिक्स कर लीजिए कि जनवरी 2022 में आपका पेपर जो वो यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि 3 दिसंबर दो हज़ार बारह दो हज़ार इक्कीस तक तो आपके फॉर्म जो हैं वो यहाँ पर सबमिट होंगे। उसके बाद में फॉर्म का एनालिसिस भी होगा, रिजेक्शन भी होगा, कुछ और चीज़ें जो अपडेट वगैरह भी दी जाएंगी। तो ऐसे करते करते दिसंबर जो वो बीत जाएगा और दिसंबर में वीडियो का जो पेपर है वो भी होना है। तो यहाँ पर ये चीज़ें पॉसिबल एक बार होती नज़र नहीं आ रही हैं, तो आप जनवरी जो है इसको फिक्स कर लीजिएगा। ओके, फॉर्म जो वो S S O I D के माध्यम से आप खुद भी भर सकते हैं या फिर आप ई मित्र के द्वारा जा कर के इसको भरवा सकते हैं। बात करते हैं परीक्षा शुल्क के बारे में, तो पाँच सौ रुपये जो है वो ओबीसी, अन्य पिछड़ा वर्ग और एमबीसी वर्ग के लिए यहाँ पर रहेगा। साथ ही अगर बात करें ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए तो चार सौ रुपये यहाँ पर आपका शुल्क रहने वाला है। इसके अलावा अगर राजस्थान के बाहर के कोई भी कैंडिडेट जो हैं इस फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं तो फिर सभी के लिए, चाहे वो सामान्य हो, चाहे वो एससी एसटी कैंडिडेट हो, चाहे एमबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, सभी के लिए पाँच सौ रुपये का जो शुल्क है यहाँ पर आपको देना होगा। ओके, और लिखित परीक्षा के लिए जो आपका प्रवेश पत्र जो है वो आपको S S O I D के माध्यम से प्रोवाइड करवाया जाएगा। ये नहीं है कि आपको ऑफलाइन जो है यहाँ पर भेजा जाएगा। ठीक है, मैं इसका जो ये पीडीएफ है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके और आप स्टेट वाइज जो है अपनी वैकेंसी देख सकते हैं और उनके आधार पर आप ये तय कर सकते हैं कि आपको किस क्षेत्र से, किस स्टेट से आपका जो है फॉर्म सबमिट करना है। ओके, यहाँ पर वेतन और पेंशन की अगर मैं बात करूँ तो जब आपकी ट्रेनिंग पीरियड चल रही होगी उस टाइम पर आपको चौदह हज़ार छः सौ रुपये जो है वो यहाँ पर दिए जाएंगे और उसके बाद नियमित भत्ता जो है वो आपको, मतलब आपकी जो पे स्केल है उसके अकॉर्डिंग आपके पैसे जो हैं वो बढ़ा दिए जाएंगे। ओके, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ क्वालिफिकेशन के बारे में तो सामान्य पुलिस दूरसंचार चालक और बैंड इन सभी के लिए, तो अगर आप जिला पुलिस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको बारहवीं पास होना ज़रूरी है। उसके अलावा आप आरएससी या एमबीसी बटालियन बैंड सहित अगर किसी इनके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप दसवीं पास होने चाहिए। वहीं अगर आप पुलिस दूरसंचार से रिलेटेड फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके पास फिजिक्स और मैथ्स जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, यानी कि जो बच्चा बारहवीं में पीसीएम से है, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स से जो बच्चा रहा है या फिर जो जिसने कंप्यूटर साइंस किया है वो ये बच्चा जो फॉर्म जो है वो सबमिट कर सकता है। साथ में ड्राइवर वालों के लिए लाइट मोटर व्हीकल्स और हैवी मोटर व्हीकल्स लाइसेंस का होना भी ज़रूरी है। ओके, उसके अलावा अगर यहाँ पर शारीरिक मापदंड की बात करें तो न्यूनतम ऊंचाई जो है वो पुरुषों के लिए 168 सेंटीमीटर होना चाहिए और महिलाओं के लिए 152 सेंटीमीटर कम से कम होनी चाहिए। और पुरुषों को जो है सीना जो है वो मिनिमम 81 और फुलावट के साथ 86 यहाँ पर होना चाहिए। कम से कम 5 सेंटीमीटर का एक्सटेंशन जो है यहाँ पर आपके सीने में चाहिए। महिलाओं के लिए कोई लागू नहीं है। न्यूनतम वजन की बात करें तो पुरुषों के लिए लागू नहीं है, जबकि महिलाओं में कम से कम साढ़े सैंतालीस किलोग्राम वजन जो है यहाँ पर होना चाहिए। और कुछ विशेष मापदंडों के अकॉर्डिंग जो है पाँच सेंटीमीटर ऊंचाई और सीने में छूट दी जाएगी, जिसमें कुछ विशेष जो बच्चे होते हैं उनको ही यहाँ पर छूट मिलेगी। उसके अलावा अगर आपकी आँखों की बात करें, मेडिकल की बात करें तो सिक्स बाई सिक्स जो है वो सबसे अच्छी रहेगी। उसके अलावा सिक्स बाई नाइन जो है वहाँ तक का जो बच्चा है वो चल सकता है। ओके, तो फिजिकली जो है आप पूरी तरीके से फिट यहाँ पर होने चाहिए। उसके अलावा बात कर लेते हैं भर्ती हेतु चयन प्रक्रिया। तो इसके लिए आपकी लिखित परीक्षा जो डेढ़ सौ मार्क्स की होगी और डेढ़ सौ ही क्वेश्चन यहाँ पर आपके आएंगे। लेकिन जो बैंड के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें कोई भी पेपर जो है वो लागू नहीं होगा, यानी कि आपको यहाँ पर रिटन टेस्ट जो है वो नहीं देना होगा। साथ ही अगर शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी कि फिजिकल की अगर बात करें तो पुलिस कांस्टेबल सामान्य और दूरसंचार वालों के लिए तीस नंबर का फिजिकल होगा, वहीं कांस्टेबल चालक के लिए बीस नंबर का होगा, जबकि बैंड वाले हैं उनके लिए भी बीस नंबर का फिजिकल यहाँ पर होगा। दक्षता परीक्षा की बात करें तो दूरसंचार और सामान्य के लिए कोई भी यहाँ पर दक्षता परीक्षा नहीं होगी, जबकि चालक के लिए तीस मार्क्स की होगी और बैंड के लिए भी तीस मार्क्स की होगी। चालक के लिए गाड़ी कैसे चलाते हैं, गाड़ी की मेंटेनेंस है, उसके इंजन से रिलेटेड कोई भी चीज़ें हैं वो वहाँ पर आपका टेस्ट होगा और बैंड वाले के लिए आपको पता है। इसके अलावा आपको जो पुलिस दूरसंचार और सामान्य कांस्टेबल जो हैं, अगर आप में से किसी के पास एनसीसी, होमगार्ड या पुलिस से संबंधित कोई भी डिप्लोमा या उपाधि प्राप्त है तो वहाँ पर आपको बीस मार्क्स जो एक्स्ट्रा मिलेंगे। ओके, इस प्रकार कांस्टेबल सामान्य पुलिस दूरसंचार का जो पेपर है वो 200 मार्क्स का होगा ओवरऑल, और चालक वाला है उनका भी 200 का होगा, जबकि बैंड वाले जो उनका मात्र 50 नंबर का यहाँ पर रहने वाला है। लिखित परीक्षा की बात करें तो 150 परसेंट होंगे, एक परसेंट जो है वो एक नंबर का होगा और एक बटा चार यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगी। 25% काटा जाएगा, इसका मतलब ये कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत कर देते तो आपका एक नंबर जो है वो काट लिया जाएगा। यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपके क्या क्या सब्जेक्ट यहाँ पर रहेंगे, कि आपको लिखित परीक्षा में क्या क्या पढ़ के जाना है ताकि आप अपना अच्छा स्कोर जो है कर पाएँ। भाग ए में दे रखा है विवेचना एवं तार्किक योग्यता तथा कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान, यानी कि आपको रीजनिंग और कंप्यूटर जो है इसका नॉलेज होना जरूरी है। साठ परसेंट आएंगे और साठ अंकों के होंगे। उसी प्रकार सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और समसामयिक विषय यानी कि करंट अफेयर्स जो है उसके पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स के आएंगे। उसके अलावा बात कर लेते हैं इसमें भाग द की, राजस्थान का कंप्लीट जीके, जिसमें राजस्थान की हिस्ट्री है, पॉलिटी है, जियोग्राफी है, कला और संस्कृति है, आर्ट और कल्चर जो है, आर्थिक स्थिति जो है, सब का सब जो राजस्थान से रिलेटेड जितना भी जीके होता है वो आपको यहाँ पर पढ़ना होगा। 45 क्वेश्चन 45 मार्क्स के आएंगे। तो ये तो बात हो गई उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो कॉमन रहेगी, जिन्होंने पटवार की तैयारी कर रहे हैं या फिर वीडियो की तैयारी कर रहे हैं, तो उनको ये चीज़ें तो पढ़नी पढ़नी है। तो वो क्या कर सकते हैं, कांस्टेबल का जो फॉर्म है और पुलिस वाला जो फॉर्म है ये भी सबमिट करवा सकते हैं। उनको थोड़ा सा अलग पढ़ना पड़ेगा, वो है दस मार्क्स का महिला एवं बच्चों के प्रति अपराध एवं उनसे संबंधित कानूनी प्रावधान। तो ये जो है ये टेन मार्क्स जो है आपको अलग से गेन करने होंगे। तो ये एक पीडीएफ जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी पुलिस प्रशासन के द्वारा, वही आपको पढ़ना है और वहीं से आपके क्वेश्चन जो है वो पुटअप होंगे। तकरीबन 25 या 35 पेज की एक पीडीएफ वो आपको देंगे, वहाँ से आपके 10 के 10 क्वेश्चन जो वो वहाँ पे आ जाएंगे। ओके, तो इसमें पास होने के लिए आपको कम से कम चालीस प्रतिशत तक अंक चाहिए। उसके अलावा कुछ विशेष परिस्थिति में अनुसूचित जाति व जनजाति के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक जो है यहाँ पर होना चाहिए कम से कम। ओके, यहाँ पर फिजिकल फिटनेस की अगर मैं बात करूँ तो कांस्टेबल सामान्य पुलिस दूरसंचार का पुरुषों की अगर बात करें तो 25 मिनट में आपको जो है वो दौड़ लगानी है, और चालक बैंड कांस्टेबल बैंड वालों के लिए भी 25 मिनट आपका यहाँ पर रहेगा। महिलाओं के लिए 35 मिनट का टाइम रहेगा, भूतपूर्व सैनिकों के लिए 30 मिनट का टाइम रहेगा। अनुसूचित जाति व जनजाति के कुछ प्लानिंग क्षेत्र जो होते हैं उसमें भी 30 मिनट का टाइम रहेगा, और आपकी फिजिकल जो है वो 30 और 20 मार्क्स की यहाँ पर रहेगी। ओके, शारीरिक दक्षता परीक्षा में दौड़ हेतु केवल एक ही अवसर प्रदान किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए कोई अपील दायर करने का अवसर यहाँ पर आपको नहीं दिया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के निर्धारित समय अवधि में दौड़ पूर्ण नहीं करने पर अभ्यर्थियों को अनुत्तीर्ण मानते हुए भर्ती की अग्रिम प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों के प्राप्तांक अंतिम चयन के लिए सम्मिलित जो है यहाँ पर किए जाएंगे।
ओके, तो इस प्रकार जो है आपको अपना सारी डिटेल्स जो है यहाँ पर आपको जान लेनी है, ठीक है। और विशेष योग्यता है तो आवंटित अंक जो है उसके लिए यहाँ पर देखो तीन चीज़ें यहाँ पर आपको कैटेगरीज वाइज दी गई हैं। अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, अगर आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो सिक्स मार्क्स मिलेंगे, बी है तो एट मिलेंगे, सी प्रमाण पत्र तो टेन मिलेंगे। वहीं अगर होमगार्ड से रिलेटेड है तो अगर आप होमगार्ड के लिए कंटिन्यू तीन वर्ष तक सेवा दे रहे हैं तो आपको दस मार्क्स मिलेंगे, दो साल वालों के लिए आठ मार्क्स मिलेंगे, एक साल वाले के लिए छः मार्क्स मिलेंगे। अगर आपके पास किसी भी विशेष प्रकार की डिग्री है, डिप्लोमा है, जैसे M A, M S C, sorry M S C, criminology, cyber सुरक्षा एवं इससे संबंधित विषय, तो आपको टेन मार्क्स मिलेंगे, लेकिन ये पुलिस से संबंधित होने चाहिए। ओके, तो इस प्रकार जो है आपको यहाँ पर आपका फॉर्म और जो जितने भी इस परीक्षा से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी वो मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी हैं। और इसका जो ये जो पीडीएफ है इसका लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप वहाँ से इसको एक बार चेक कर लेना और अच्छे से चेक करना है। दो चार दिन आपको अच्छे से इसकी पीडीएफ को देखना है कि आपको कहाँ से फॉर्म जो वो सबमिट करना है और उस हिसाब से ही आपको आपका जो फॉर्म है यहाँ पर सबमिट करना है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much. उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको जो जानकारी दी है वो समझ आई होगी। अगर फिर भी कोई जानकारी आपको समझ नहीं आई तो आप एक बार प्लीज़ कृपा करके पीडीएफ जो है उसको ज़रूर पढ़ लेना, इसके नोटिफिकेशन को ज़रूर देख लेना, ताकि आपका कोई भी डाउट जो वो ना रहे। Thank you so much दोस्तों।